Hi guys, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में हम बनाएंगे rabri cake. बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे ऑयल। तो मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल लिया है 1/4 कप। ऑयल की जगह यहाँ पर मेल्टेड बटर भी ले सकते हैं। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे दही। तो यहाँ पर मैंने नॉर्मल फ्रेश नॉर्मल दही लिया है, बिल्कुल भी खट्टा दही नहीं लिया है, एकदम फ्रेश दही लिया है। अब इसमें डालेंगे हम पाउडर शुगर। तो पाउडर शुगर भी हमें यहाँ पर हाफ कप लेना है। जितना हमें दही लेना है उतना ही हमें यहाँ पर पाउडर शुगर लेना है। अब इन सारी चीज़ों को हम बहुत ही अच्छे से मिक्स कर देंगे। सारी चीज़ों को हम तब तक फेंटेंगे जब तक हमारा जो बैटर है एकदम क्रीमी ना हो जाए। तो गाइस इसको लगभग हम 10 मिनट तक फेंटेंगे इसी तरीके से। तो 10 मिनट तक हमने इसको बहुत ही अच्छे से फेंटा और आप देख सकते हैं कि सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गई हैं और बैटर एकदम क्रीमी हो गया है। तो चलिए अब इसको हम रख देंगे साइड में। अब इसके बाद हम यहाँ पर लेंगे कुछ ड्राई ingredients लेंगे। यहाँ पर मैंने लिया है 1 कप मैदा और मैदा डालने के बाद इसमें हम डालेंगे baking powder. तो मैंने baking powder लिया यहाँ पर 1 टीस्पून, बराबर करके एकदम 1 टीस्पून baking powder लिया है। baking powder डाल देंगे इसमें और baking powder डालने के बाद यहाँ पर लेंगे हम 1/4 टीस्पून लेंगे baking soda. आप चाहें तो baking powder भी सिर्फ डाल सकते हैं, baking soda skip कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर दोनों चीज़ को डालने से केक बहुत ही स्पॉन्जी बनता है। तो चलिए फटाफट से को छान लेते हैं और छानने के बाद यहाँ पर हमारा जो ड्राई मिक्स है बन के रेडी हो गया है। अब यहाँ पर हमने जो बैटर बना के रेडी किया था उसमें डाल देंगे सारे ड्राई मिक्स हमने जो रेडी किए थे उनको डाल देंगे। तो एक साथ नहीं डालेंगे वरना इनमें लंग्स आ जाएंगे। तो मैंने पहले थोड़ा सा डाल दिया और डालने के बाद हम इसे अच्छे से हल्के हाथों से मिक्स कर देंगे। तो कभी भी आप इसको मिक्स करें तो वन में में करें, वरना इसमें लंग्स पड़ जाते हैं। तो चलिए अब बचे हुए ड्राई मिक्स को भी फटाफट से हम इसमें डाल देंगे। तो मैं दूसरी बार मैंने इसको पूरा डाल दिया है और डालने के बाद हम इसको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कि इसको मिक्स करने के बाद हमारा जो बैटर है वो थोड़ा थिक हो गया है। तो अब इसको हम पतला करने के लिए इसमें डालेंगे दूध। तो मैंने यहाँ पर दूध ठंडा लिया है। अब डालने के बाद हम इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो गाइज़ यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। थोड़ा थोड़ा करके मैंने यहाँ पर पूरा आधा कप दूध डाल दिया है इसमें। तो मैंने थोड़ा और दूध डाला है इसमें और डालने के बाद हम इसे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा जो केक का बैटर है एकदम बन के रेडी हो गया है। इसी तरीके का हमें केक का बैटर बना के रेडी करना है। अब इसके बाद हम डालेंगे इसमें कुछ ड्रॉप vanilla essence की। आप एसेंस की जगह यहाँ पर इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। तो चलिए एसेंस को हमने डाल दिया। अब इसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे इसे। तो चलिए इसे हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं और हमारा केक का बैटर बेक होने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो अब इसे हम बेक करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है केक टिन और केक टिन को मैंने बहुत ही अच्छे से ऑयल से ग्रीस करके मैदे से कोट कर दिया है। यहाँ पर आप बटर पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए सारे बैटर को हम केक टिन में डाल देंगे।
तो गाइज़ मैंने सारे बैटर को केक टिन में डाल दिया। अब इसे हम एक से दो बार अच्छे से टैप कर देंगे ताकि जो भी एयर हो वो निकल जाए और हमारा बैटर बहुत ही अच्छे से सेट हो जाए। तो यहाँ पर मैंने इसको प्री हीट होने के लिए रख दिया था बेक करने के लिए। इस तरीके कोई भी आप बर्तन ले लें। अब इसमें हम केक टिन को बहुत ही आराम से अच्छे से रख देंगे। तो गाइज़ मैंने इसको रख दिया है। अब रखने के बाद हम इसको अच्छे से ढक देंगे और ढकने के बाद लगभग 30 मिनट तक हम इसको बेक होने देंगे लो फ्लेम पे। तब तक केक बेक हो रहा है, हम यहाँ पर फटाफट से रबड़ी बना के रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक पैन, उसमें डालेंगे हम दूध। तो मैंने यहाँ पर आधा लीटर से थोड़ा ज़्यादा दूध लिया है। दूध को डाल देंगे और डालने के बाद इसको अच्छे से पकने देंगे। गाइस आप देख सकते हैं कि इसमें बॉईल आना स्टार्ट हो गया है। तो इसको हम इसी तरीके से थोड़ी देर पकने देंगे। अब इसके बाद हम डालेंगे इसमें थोड़ी सी kesar. Kesar डालने से जो हमारा रबड़ी का टेस्ट है बहुत ही अच्छा हो जाएगा और इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आ जाएगा। तो kesar डालने के बाद इसी तरीके से लगभग इसको पाँच मिनट तक हम इसको इसी तरीके से पकने देंगे। तो आप देख सकते हैं कि दूध का कलर भी हल्का हल्का सा येलो हो गया है। अब इसके बाद हम डालेंगे शक्कर। तो शक्कर मैंने इसमें वन फोर्थ कप डाली है। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं क्योंकि हमारा जो केक स्पॉन्ज है वो भी मीठा है, तो इसलिए आप अपने हिसाब से शक्कर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो गाइस इसी तरीके से हमको इसे पकाना है तब तक ये बिल्कुल क्वान्टिटी में आधा ना हो जाए। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर। इलायची पाउडर डालने के बाद इसको हम इसी तरीके से पकने देंगे। तो आपने तो गाइस क्रीम वाला केक बहुत बार बनाया होगा, लेकिन एक बार ये rabri cake भी बनाकर ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। और आप इसको ठंडा ठंडा जब सर्व करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा ही टेस्टी लगता है। तो एक बार आप इसको ट्राई करिए और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट पर ज़रूर बताइए। तो गाइस काफ़ी देर पकने के बाद आप देख सकते हैं कि हमारी जो रबड़ी है बन के रेडी हो गई है। हमें इसी तरीके से इसको बनाना है, और ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि अभी ठंडा होने के बाद ये थोड़ी और गाढ़ी हो जाएगी। तो गाइज़ हमारी यहाँ पर हमारी रबड़ी बन के रेडी हो गई है। हम गैस की फ्लेम को कर देंगे ऑफ, और ऑफ करने के बाद हम थोड़ी देर के लिए इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे, या फिर आप थोड़ी देर के लिए इसको फ्रिज में भी रख सकते हैं। बहुत ज़्यादा इसको ठंडा नहीं करना, हल्का सा ही ठंडा करेंगे हम इसको। तो गाइज़ यहाँ पर हमारी रबड़ी भी ठंडी हो गई है। चलिए केक चेक कर लेते हैं केक बेक हुआ कि नहीं। तो यहाँ पर मैं इसको 25 मिनट बाद चेक कर रही हूँ और केक हमारा लग रहा है बहुत ही अच्छे से बेक हो गया है। इसको हम इस तरीके की टूथपिक डाल के हम इसको चेक कर लेते हैं। तो चलिए मैंने पहले सेंटर में चेक किया क्योंकि केक सबसे ज़्यादा सेंटर में ही देर में पकता है।
तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा केक जो है बहुत ही अच्छे से बेक हो गया है, हमारी जो टूथपिक है एकदम क्लीन निकली है। तो यहाँ पर मैंने केक को पलटाया था और केक जो है वो थोड़ा टूट गया है क्योंकि मैंने इसको जल्दी जल्दी के चक्कर में मैंने इसको तुरंत ही पलटा दिया है। केक को डीमोल्ड करें तो आप थोड़ा सा इसको अच्छे से ठंडे होने दें, उसके बाद ही आप डीमोल्ड करें। मैंने जल्दी के चक्कर में इसको तुरंत पलट दिया है। वैसे केक बहुत ही अच्छा बना है, एकदम हमारा जो स्पॉन्ज है वो सॉफ्ट और जालीदार बना है। तो चलिए अब इस तरीके से हम इसको वापस से केक टिन में डाल देती हूँ क्योंकि मैं इसी के ऊपर रबड़ी डालूंगी। आप जिस बर्तन के ऊपर इसको केक को रखें, रबड़ी डालें, आप उसमें इसको रख दें। तो मैं इसी केक टिन के ऊपर, केक टिन में वापस से केक को रख दूँगी क्योंकि मैं इसी के ऊपर रबड़ी डालूँगी। तो केक को हमने अच्छे से रख दिया है। अब यहाँ पर हमारी जो रबड़ी है वो भी बहुत ही अच्छे से ठंडी हो गई। तो चलिए फटाफट से हम केक के ऊपर सारी रबड़ी को डाल देते हैं। तो गाइज़ अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसी तरीके से हमें सारी रबड़ी को केक के ऊपर से पूरा कवर कर देना है। तो गाइज़ मैंने सारी रबड़ी डाल दी है इसके ऊपर। अब इस तरीके से हम टूथपिक लेंगे और पूरे केक स्पॉन्ज में इस तरीके से कर देंगे ताकि जो भी रबड़ी का फ्लेवर है, टेस्ट है, वो हमारे स्पॉन्ज में भी थोड़ा बहुत पहुंच जाए। इसे आप इस तरीके से कर दें ताकि ये बहुत ही अच्छे से सेट हो जाए। तो मैंने सारे केक में इसको अच्छे से कर दिया है। तो गाइज़ अब इसके ऊपर डालें कुछ ड्राई फ्रूट्स, तो आपको जो भी पसंद हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर थोड़ा काजू, बादाम और पिस्ता डाला है। तो मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स को इसके ऊपर डाल दिए हैं और हमारा जो केक है बन के रेडी हो गया है। तो गाइज़ अगर आपने अभी तक इस तरीके का rabri cake नहीं बनाया है तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिए और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। चलिए मैं इसको आप कट करके दिखा देती हूँ, बहुत ही टेस्टी लगता है। बनने के बाद आप इसको दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दें, बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएगा और ठंडा ठंडा इसको सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए इस तरीके से हमने पीस को कट कर दिया और कट करने के बाद आपको निकाल के दिखाते हैं कि बहुत ही अच्छा और बहुत ही टेस्टी बना है। ये देखिए परफेक्ट निकल के भी आ गया है। तो इसको ठंडा करने के बाद आप किसी को भी सर्व कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो गाइज़ आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और आप लोग भी एक बार इसको ट्राई करके देखिए।